गुजरात मा विदान सभानी चुटुणी नलेईने आमागमी पाटी नो महत वनो दावो सामे आविरो चे चुटुणी माँ पच्चास थी वदो बैचको जितवानो आपे दावो करो चे आपना गुजरात प्रमुख गोपाल इटालिया आए करो चे दावो चुटुणी में लेईने आमागमी पाटी ये प्रस कॉन्फरेंस योजी हती अत्यारे चुटुणी थाए तो पच्चास बैचको जीती शके चे आप तेवो गोपाल इटालिया आए दावो करो मुझे ये जिम्मेदारी सौपी है मुझे गुजरात का प्रभारी बनाया गया है प्रभारी का मतलब अब यहां जो चुनाव होने वाली है उसके संदर्व में यहां के लीडर्शिप के साथ मिलकर यहां चुनाव की सारी प्रक्रिया का निर्वहन करना है और उसके बाद मैं आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप सारे यहां इतनी भारी संख्या में आये हैं तो आप सब का स्वागत है और आज से हमारी जन्नी तो बहुत समय से चल रही है लेकिन अब हम सब का साथ रहे गया और आगे तक मिलकर चलेंगे मैं बस दो तीन चोटी चोटी चीज़े ही कहना चाहता हूँ बाकी तो मेरे लीडर अर्विन केजरिवाल जी अभी आये थे रोट शो करने के लिए तो उन्होंने सारी बाते इस फस्ट कर दिये मैं बस दो तीन चोटी चोटी चीज़े ये कहना चाहता हूँ प्रभारी के तोर पे कि गुजरात एक प्रोग्रेसिव स्टेट है यहां के लोग बहुत प्रोग्रेसिव है आप हर चीज़ में देख लिजे एडवांस है उनकी सोच एडवांस है गुजरात में पिछले 27 साल से भारती जनता पार्टी की सरकार चल रही है भारती जनता पार्टी को जो कुछ भी करना था कर लिया है जनता ने देख भी लिया भारती जनता पार्टी के नेताओं को जो कुछ करना था इन्होंने कर लिया है अब गुजरात की जनता बदलाव चाहती है वो बदलाव की तरफ देख रही है और ये इस पस्ट है कि कॉंग्रेस आज की तारीक में वो बदलाव देने के स्थिति में नहीं है कॉंग्रेस पार्टी बी जे पी को गुजरात में नहीं हरा सकती है ये गुजरात का हर एक नागरिक कह रहा है और कॉंग्रिस पार्टी को भी पता है कि वो भारती जनता पार्टी को नहीं हरा सकती है फिर प्रश्ण ये उठता है कि बदलाव आएगा कैसे तो इस बार चूंकि जनता को बदलाव चाहिए और अरविंद केजरीवाल जी ने जो दिली में कर दिखाया है पंजाब में कर दिखाया है तो जनता की पूरी उम्मीद केजरीवाल जी की तरफ टिकी हुई है आज मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि गुजरात में भारती जनता पार्टी को सिर्फ केजरी वाल जी और आम आदमी पार्टी ही हरा सकती है लेकिन सवाल किसी पार्टी को हराने का नहीं है किसी एक पार्टी को हराने का, दूसरी पार्टी को हराने का हमारा उद्देश हराना नहीं है किसी को हमारा सिर्फ उद्देश एक मात्र है की जनता जीते गुजरात में स्कूल बने, अस्पताल बने, बेरोजगारी दूर हो और यहां पे मिनिमम वेजिस जो है लोगों को दो-दो सा रुपे दिहाडी मिलती है